हाय गाइस, मेरा नाम है संदीप और इस वीडियो के अंदर बात करेंगे लेटेस्ट Arrowos के अपडेट के बारे में। और ये Redmi K20 Pro के अंदर मैंने जो है परसों से इंस्टॉल करके रखा है। कल वीडियो नहीं दे पाया क्योंकि लाइट की प्रॉब्लम थी, तो उसकी वजह से ये वीडियो डिले हो चुका है। तो इस वीडियो के अंदर बात करते हैं लेटेस्ट Arrowos की और कैसी इंप्रूवमेंट्स आपको मिलती हैं और क्या चीज़ें यहाँ पे चेंजेस हैं वो आपको मैं इस वीडियो के अंदर बताने की कोशिश करता हूँ। तो चैनल पे पहली बार आए हो तो subscribe and video like and share जरूर से कर सकते हो। अबाउट फोन के ऊपर आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है ट्वेल्व जी एप्स Build और ये ऑफिशियल है Oss vendor के साथ। Android 11 का फर्मवेयर आपको फ्लैश करना होगा और उसके साथ नवंबर का सिक्योरिटी पैच लेवल स्टिल आपको मिल जाता है। तो एक आप बोल सकते हो नवंबर के सिक्योरिटी पैच लेवल के साथ में आपको फिक्सेस वाला अपडेट मिलता है। तो फीचर्स आप यहाँ पे एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। कर्नल की बात करें तो कर्नल आपको यहाँ पे सी एफ बेस्ड पर्फ का कर्नल इनबिल्ट देखने के लिए मिल जाता है। सबसे पहले इंपॉर्टेंट थिंग्स की बात करेंगे तो आपका जो डिवाइस है वो यहाँ पर आपको सर्टिफाइड देखने को मिल जाएगा, विदाउट रूट सेफ्टी नेट आपका पास है। और डी आर एम इन्फो के अंदर आ जाते हैं तो यहाँ पर आपको वाइड वाइन एल वन भी देखने के लिए मिल जाएगा। उसके साथ आप अगर एफ टू एफ एस के अंदर फ्लैश करने वाले हो तो वो भी आपका यहाँ पे सपोर्टेड है। एफ टू एफ एस के अंदर मैंने स्टिल इसको फ्लैश कर रखा है, कोई प्रॉब्लम आपको नहीं आने वाली। स्टॉक कैमरा के ऊपर आ जाते हैं तो यहाँ पर I think आपको जो है कैमरा गो एडिशन मिलता है। तो अगर आप यहाँ पे फुल कैमरा ट्राई करना चाहते हो तो अर्नोवा 8.1 यहाँ पे आप ट्राई कर सकते हो, because यहाँ पे four K sixty F P S video आपके सिर्फ और सिर्फ अर्नोवा के अंदर ही वर्क करेगी। अदरवाइज आप कोई और कैमरा ट्राई करना चाहते हो तो कर सकते हो। बाकी Anx Camera आप कैसे फ्लैश करना चाहते हो वो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो वो आपको यहाँ पे वीडियो Anx वाली प्लेलिस्ट के अंदर चैनल के ऊपर मिल जाएगी, उसको जरूर से आप चेकआउट कर सकते हो। Launcher same as it is वही आपको देखने को मिल जाता है जो कि है क्विक स्टेप का, और ये ऑप्शंस आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। और इसके अंदर वॉलपेपर जूमिंग का ऑप्शन आपके लिए इनेबल्ड है। यहाँ पर अगर ऐप ओपनिंग क्लोजिंग स्पीड की बात करें ना तो यहाँ पे रोम काफी सुपर फ्लूइड देखने को मिलती है, बट हाँ उतनी भी ज्यादा भी स्टेबल आपको नहीं मिलती। स्टिल आपको थोड़े से समटाइम्स जो है ग्लिचेस वगैरह फील होंगे क्योंकि एंड्रॉइड 11 इनिशियल स्टेज के अंदर है और ज्यादा भी अपडेट्स भी इन रोम्स के ऊपर नहीं आए। जस्ट नवंबर के अपडेट्स चल रहे हैं और उसके बाद आपको यहाँ पे मोस्ट प्रोबेबली जनवरी या फिर दिसंबर के अंदर ही आपको स्टेबल अपडेट्स देखने के लिए मिल जाएंगे। बट जो एनिमेशन है ना वो आप चेक कर सकते हो, कुछ ऐसे एनिमेशन आपको मिल जाते हैं। एंड कोई लैग वगैरह मैंने यहाँ पे यूआई के अंदर एटलीस्ट नहीं फेस किया। अगर आप android12 के यहाँ पे जो है android12 को कंसीडर करते हो तो यहाँ पे रोम काफी स्मूथ आपको मिल जाती है। बाकी रैम मैनेजमेंट काफी एक्सीलेंट है। रिसेंट्स के अंदर आपको क्लियर ऑल एंड स्क्रीनशॉट का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। और क्विक सेटिंग पैनल अंदर आपको वाइट थीमिंग, सेपरेटेड और कंबाइंड टॉगल्स इंटरनेट और वाईफाई के लिए मिल जाते हैं। उसके साथ स्क्रीन रिकॉर्डिंग के अंदर आपको ये ऑप्शंस मिलेंगे। एंड नेक्स्ट अगर बात करें यहाँ पर हॉटस्पॉट का ऑप्शन है और कैफीन मोड और उसके बाद यहाँ पे नियर बाय शेयर वगैरह एक्स्ट्रा डिम का ऑप्शन आपको यहाँ पे इनबिल्ट देखने को मिल जाता है। चीज रह चुकी है वो है आपका यहाँ पे स्पूफिंग, जो कि है आपको फोटोज के अंदर मिलता है। तो यहाँ पे अनलिमिटेड आपको जो है बैकअप मिल जाएगा, जो कि आप चेक कर सकते हो। तो ये ऑप्शन आपके लिए यहाँ पे अवेलेबल है। बाय डिफॉल्ट आपको कुछ भी यहाँ पे नहीं करना पड़ेगा। लेटेस्ट फोटोज ऐप यूज कर रहा हूँ, मेरे को कोई यहाँ पे दिक्कत वगैरह नहीं आई। अब आते हैं फीचर्स के ऊपर। तो फीचर्स की बात करते हैं। सबसे पहले सिस्टम के अंदर चलते हैं, कोई अपडेटर आपको नहीं मिलता। स्वाइप टू स्क्रीनशॉट वर्किंग है, tap to sleep on status bar आपका वर्क करता है और टैप टू वेक आपका आई थिंक जो है लॉक स्क्रीन के ऊपर वर्किंग है। टैप टू स्लीप आपका यहाँ पे वर्क करता है एंड एफओडी की स्पीड आपको मैं आगे चेक करवाऊंगा, बट उससे पहले चलते हैं यहाँ पर जो है जेस्चर्स के ऊपर। तो ये आपको जेस्चर्स मिल जाते हैं, टू बटन आपको नहीं मिलेगा। जेस्चर बार आप यहाँ पे डिसेबल कर सकते हो अगर चाहते हो, यानी कि फुल स्क्रीन जेस्चर्स को आप एंजॉय कर सकते हो कुछ इस तरीके से। एफओडी की बात करें, स्क्रीन ऑफ एफओडी के साथ में जो स्पीड है ना वो देख सकते हो कुछ ऐसी मिल जाती है। एक्सीलेंट है, कोई प्रॉब्लम मेरे को नहीं आई। यहाँ पर आप जो है इजीली यहाँ पे जो है ना यूज कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। स्क्रीन ऑन के साथ में स्पीड देख सकते हो, ज्यादा फास्ट तो नहीं मिलती बट यहाँ पे जो स्पीड है ना वो काफी एक्यूरेटली वर्क कर रही है, कोई प्रॉब्लम नहीं आई। और मैंने इसको परसों से यहाँ पे जो एफओडी है इसको ऐड कर रखा है, कोई दिक्कत आपको इसके साथ नहीं आएगी। वॉलपेपर एंड स्टाइल के ऊपर आपको यहाँ पे थीम्ड आइकॉन मिल जाते हैं, ऐप ग्रिड चेंज कर सकते हो और डिस्प्ले के अंदर आपको यहाँ पे ऑप्शंस मिलते हैं, नाइट लाइट, कलर्स के अंदर बूस्टेड, अडेप्टिव, नेचुरल, सब कुछ यहाँ पे अवेलेबल है। जो भी आप चाहते हो वो यहाँ पे सेटअप कर सकते हो। टैप टू वेक वर्किंग है और बाकी यही ऑप्शंस आपके लिए अवेलेबल हैं। नेक्स्ट आते हैं बैटरी बैकअप के ऊपर। इस रोम का बैटरी बैकअप काफी अच्छा है। सबसे पहले तो चलते हैं यहाँ पर थर्मल प्रोफाइल्स आपको मिल जाती हैं जिनको मैंने यूज कर रखा है गेमिंग वगैरह के ऊपर, वो आपको मैं आगे बताता हूँ। बट उससे पहले ये रहा इसका यूसेज एंड यहाँ पे अगर आप देखोगे तो आपको जो अगर आप गेमिंग करना चाहते हो या फिर हैवी टास्क करना चाहते हो ना, उसके ऊपर जो आपको ड्रेन मिलेगा ना वो 22 से लेकर 24 या फिर 25% पर आवर के आसपास मिलेगा। और आइडल ड्रेन है 0.66% पर आवर के आसपास। यहाँ पे बिल्कुल सब कुछ ऑफ था और आइडल ड्रेन मेरे को काफी अच्छा मिला। और अगर आप नॉर्मली यूज करोगे तो आपको जो है 12 टू 13% पर आवर के आसपास जो है बैटरी बैकअप यानी कि जो है कंजप्शन देखने को मिलेगी एक्टिव ड्रेन के साथ में, जो कि काफी अच्छी है। नॉर्मली आपको यहाँ पे काफी अच्छा Oss vendor के साथ में जो है बैटरी बैकअप मिल जाएगा। और रही बात चार्जिंग स्पीड की, वो आपको एक्सीलेंट मिल जाती है। नाउ बात करेंगे यहाँ पर जो है चार्जिंग स्पीड की, ये आपको चार्जिंग स्पीड मिल जाती है और 25 डिग्री के आसपास टेम्परेचर था, कोई हीटिंग इशू आपको नहीं आने वाला। और यह है इसका सीपीयू थ्रॉटलिंग ग्राफ जिसको 10 मिनट तक रन किया था, बिल्कुल भी सीपीयू थ्रॉटल नहीं करता। 1,85,000 के आसपास मैक्सिमम जीआईपीएस और एवरेज है 1,82,000 के आसपास। और यह है गीक बेंच 5 का स्कोर जो कि आपको काफी एक्सीलेंट सा मिल जाता है एफ टू एफ एस के साथ में स्टॉक कर्नल के ऊपर। नाउ गेमिंग परफॉर्मेंस की बात करेंगे, एटलीस्ट जितने मैंने Android 12 based ROMs Redmi K20 Pro के ऊपर यहाँ पे ट्राई किए हैं, जस्ट एक दो को छोड़ के सबसे बेस्ट यानी कि जो रोम की मेरे को परफॉर्मेंस मिली है ना गेमिंग के अंदर वो इसके अंदर है। और ये अपडेट काफी अच्छा है गेमिंग के लिए, कुछ फिक्सेस के साथ में आपको मिलता है। ज्यादा फीचर्स आपको Arrowos के अंदर नहीं मिलते क्योंकि जो Arrowos है ना वो स्टेबिलिटी के लिए आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाती है, यानी कि पॉपुलर है। बट जो गेमिंग परफॉर्मेंस है ना वो काफ़ी अच्छी है। हालांकि पीक परफॉर्मेंस आपको नहीं मिलती जो कि Redmi K20 Pro की होनी चाहिए, बट हाँ जितनी भी रोम की परफॉर्मेंस है ना वो काफ़ी स्टेबल है गेमिंग के अंदर में, और कोई टच इशू वगैरह मैंने फेस नहीं किया, बट इससे भी बेटर हो सकती है। बट ये daily driver के लिए काफ़ी अच्छी रोम आपको मिल जाती है। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो इसको जरूर से फ्लैश कर सकते हो। कमेंट्स में बताना वीडियो कैसा लगा। मैं मिलता हूं आपसे एक और न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ में।